गर की ओरते खाना बनाती थी और नाचने वाली बाहर से आती थी अब खाना बनाने वाले बाहर से आते हैं और गर की ओरते नाचती हैं पहले लोग घर के दरवाजे पर एक आदमी तेनात करते थी ताकि कोई कुटा घर में ने गुश जाए आज कल घर के दरवाजे पर कुटा तेनाज करते हैं ताकि कोई आदमी घर में ना गुच जाए पहले आदमी खाना घर में खाता था और लेटिन घर के बाहर करने जाता था अब खाना बाहर खाता है और लेटिन घर में आके करता है पहले आदमी साइकिल चलाता था और गरीब समझा जाता था अब आदमी कार से जिम जाता है साइक्ल चलाने के लिए चारों महत्वकूंड बदलाव है वारे मानव तेरा सभाव लास को हाथ लगाता है तो नहाता है पर बेजवान जीव को मार के खाता है यह मंदिर मस्जिद भी क्या गजब की जगह दोस्तों जहां गरीब बाहर और अमीर अंदर भीक मां पढे और दुक में पिछे हो जाती है गजब तेरी दुनिए का गजब तेरा खेल मोमबती जलाकर मुर्दो को याद करना और मोमबती बंजाकर जन्ल दिन मनाना वारे दुनिया लाइन छोटी है पर मतलब बहुत बढ़ा है उम्र बर उछाया बोज उस किल ने उम्र पूर्बर उठाया बोज उसकीलने और लोगतारीफ तस्वीर की करते रहे। पाइल हजारों रुपे में आती हैं पर पेरों में पहनी जाती हैं बिंदी एक रुपे में आती हैं मगर माथे पर सजाई जाती हैं। इसलिए किमत माइने नहीं रखती उसका करते माइने रखता है। एक किताब घर में पड़ी गीता और कुरान आपस में कभी नहीं लड़ते हैं और जो उनके लड़ते हैं वो कभी उनको नहीं पढ़ते हैं। नमक की तरह कड़वा ग्यान देने वाला ही सचा मित्र होता है, मिठी बात करने वाले तो चापलूस भी होते हैं, इतियास गवा है कि आज तक कभी नमक में किड़े नहीं पड़े और मिठाई में तो अक्सर किड़े पड़े जाया करते हैं, अच्छे मार्क पर कोई विक्ती नहीं जाता पर बुरे मार्क पर सबी जाते हैं, इसलिए दारू बेशने वाला कहीं नहीं जाता पर दूद बेशने वालों को घर-गर गली-गली कोने वने जाना पड़ता है, दूद वाले से बार-बार पूछा जाता है कि पानी तो नहीं डाला पर दारू में खुद हातो से पानी मिला कर पीते हैं और अंत में बहुत खूब सुरत पंक्ति इंसान की समझ सिर्फ इतनी है कि उसे जानवर कहो तो नाराज हो जाता है और सेर कहो तो खुष हो जाता है जबकी forget बी जानवर का ही नाम है सिर्फ अपने तक ही सिमित्न करें सेर जरूर करें दोस्तों अपने फ्रेंड्स को भी